Hello Friends, Company Law के अंदर, Shares के अंदर, आज जो हमारा टापिक है Buy Back Off Share, इसको मैं Update कर रहे हूँ, देखो यहाँ पे जो Update है, अगर आप Rightly Request करते हो, तो बहुत चल्दी उसकी Update हो जाती है, अगर आप गंदे मंदे कमेंड देते हो, खाना नहीं खाया, जोर से नहीं बोल सकती, तो आप आप देखो इस बात को समझो के, जो भी लेक्चर हम रिकॉर्ड करते हैं, क्योंकि जब वो रिकॉर्ड किये जाते हैं, जब वो अप्लोड होते हैं, उस वक्त उनकी आडियो के अंदर को प्राप्रम नहीं होती, विद पैसेज ओफ टाइम क्या होता है, कि कुछ जो अप्टेशन जो है, टाइम लेती है, कई बार मेरे पास उसकी प्रीवेस फाइल नहीं पड़ी होती, या कई बार ऐसा भी होता है, कि जैसे उसके अंदर बहुत सारी चेंजिस आ चुकी होती हैं, और मेरे पास जो अमेंड़ेट प्रविजन होती है, वो अप्लिकेबल नही प्रविजन होती है, तो सबसे बहले हम देखते हैं कि बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब अपने खुद के share purchase करती है और देखो यहां पर क्या होता है कि यह logic होता है कि जब company के पास success capital होती है तो naturally यह जो है इसकी जो अपनी जो deadwood है जो इसकी capital जो है properly utilized नहीं होरी तो उसको reduce करके जो है अपनी naturally जब अपने share जो है purchase कर लेती है तो उस वक्त क्या होता है कि earning per share enhance होती ह तो buyback of share का अर्थ होता है कि जब company खुद के share purchase करती है company के पास success capital होती है और company जो capital utilize नहीं होरी उसको return back करना चाहती है अपनी capital को reduce करना चाहती है और ताकि अपनी earning per share को enhance कर सके और यहां पर जो मैंने procedure बताया है यह buyback as per the latest से भी buyback of security regulation 2018 act के मताबिक है तो यहां पर हम देखते है कि जो buyback है company जाए इसको क्यों मतलब क्या reason है जिसकी वज़ा से क्या है कि company जो है अपने share खुद purchase करें कई बार क्यों होता है कि देखो surplus cash जो है वो shareholders को return करना जाती है कई बार वो share की value कम हो रही होती है तो जब वो buyback करती है तो उसकी share की value jump कर जा है कि वो buyback का decision लेती है ताकि share की price rise करें और target capital structure को maintain करने के लिए अपना capital structure को revise करने के लिए reorganize करने के लिए अपनी जो capital है उसको reduce करने के लिए और यहां पे hostile takeover को भी रोकने के लिए जो है वो buyback of share जो है decision लेती है अब हम देखते हैं कि देखो जो power of company to purchase its own share जो है section 68 के मताबिक है तो यहां पे company जो है अपने share जो है purchase जब इसने खुद के करने है तो free reserve से कर सकती है और security premium account से कर सकती है free result के अंदर security premium account भी include होता है और उसी तरह क्या है कि देखो जो proceeds of the issue of any shares और other specified security देखो कोई भी जब जो है share issue करती है या कोई specified security issue करती है तो वहाँ से जो proceeds आता है उसको वो utilize कर सकती है देखो यहाँ पर इसके अंदर यह है कि buyback जो है कोई जो earlier issue same share का या same class का है तो वो amount जो है यहाँ पर utilize नहीं कर सकती तो देखो यहाँ पर हम देखते है कि company ने अगर अपने share purchase करने है तो वो free reserve से कर सकती है security premium account से कर सकती है और किसी भी share या specified security की issue से जो उसके पास proceeds आती है वो उसको utilize कर सकती है under section 68 और उसी तरह क्या है कि देखो जब भी basically क्या है कि जब भी company ने अपने share purchase करने है तो वो तब ही कर सकती है अगर उसके article उसको permission देते हैं आर्टिकल उसको authorized करते हैं और special resolution कुछ situations के अंदर क्या है कि general meeting के अंदर पास होना चाहिए और उसी तरह क्या है कि देखो special resolution उसी situation के अंदर पास होना है जहां पर क्या होता है कि buyback जो है 25 परसन या उससे लेस है अगर ये buyback 10% या उससे less है तो उस situation के अंदर क्या होता है कि special resolution पास करने की जूर्ट नहीं होती उस situation के अंदर क्या होता है कि board of directors की जो board of directors जो होते हैं वो resolution पास करके इसको authorize कर सकते हैं अगर buyback 10% या उससे less है paid up equity, capital and free reserve तो उसी financial year के अंदर ये buyback का decision लेती है और उसी तरह हम देखते हैं कि जो दो buyback के अंदर जो gap है वो कम से कम एक साल का होना चाहिए और देखो जो notice है जिसके अंदर जो shareholder की special resolution के लिए meeting call की जाती है तो वहाँ पर क्या है कि notice के साथ ये सारी details जो है लगी होने चाहिए full and complete fact of all material facts के हम buyback क्यों कर रहे हैं और buyback के अंदर कौन से securities हमने purchase करनी है और कितनी time duration के अंदर हमने buyback का जो procedure है उसको हम खतम कर देंगे तो देखो जो buyback जब हम company हमने share purchase करती है तो naturally जब ये special resolution pass करती है या अगर ये board of director या board of resolution है तो वहाँ पर क्या है कि जिस दिन से ये special resolution pass हो है या जिस दिन से board का authorization pass हो है तो उसके within one year जो है ये खतम होना चाहिए और उसी तरह हम देखते हैं कि देखो जब special resolution pass हो जाता है या board of director जो है authorize कर देते हैं तो उस date से क्या है कि naturally within two working days जो है इसने एक public announcement करनी होती है कि हम जो है buyback of share जो है कर रहे है और उसी तरह हम देखते हैं कि जो एक company है अगर उसने buyback करना है और अगर वो buyback जो है 25% से जादा नहीं है और वैसे भी मैंने आपको बताया था कि अगर buyback 10% या less है तो उसके अंदर हमें special resolution की जूरूर्ट नहीं होती है उसके अंदर हमें सिर्फ board of director की जो authorization होती है और उसी तरह क्या होता है कि देखो जो ratio of debt है owed by the company और इसके अंदर secure unsecure दोनों ही है और यह जो है जितनी capital and free reserve है उसे जो है double से जादा नहीं हो सकता पर central government जो है central government जो है कुछ situations के अंदर जो है यह ratio hire भी कर सकती है notification के द्वारा और देखो यहाँ पर जिन securities की company ने buyback करना है वो fully paid up होनी चाहिए और देखो यहाँ पर जो buyback का procedure है उसके अंदर C.B. का guideline जो होती है follow करनी होती है as per the guideline of C.B. अगर security जो है stock exchange पे लिस्टेड है otherwise जो government regulation frame करती है उस regulation के तहत क्या होता है कि buyback का procedure follow कराता है और देखो यहाँ पर क्या होता है कि naturally जब company ने buyback करती है तो naturally जो buyback करती है तो उसका जो result है वो reduction of share capital जो होना चाहिए और उसी तरह ही देखते है कि जो buyback है existing shareholder से हो सकता है open market से हो सकता है और lot से हो सकता है employees से हो सकता है और देखो जो buyback के अंदर क्या होता है कि eligible shareholder भी participate कर सकते है और अगर किसी eligible shareholder को tender letter नहीं जाता तो वो भी कर सकता है इवन जो unregistered shareholder होता है वो भी जो buyback procedure है उसके अंदर वो जो है उस facility का benefit उठा सकता है और उसी तरह क्या होता है declaration of solvency जो है जिस्टर आरफ company और security exchange board of india को file करने पड़ती है buyback से पहले और देखो जो declaration solvency होती है ये एक statement होती है कि company जो है financially sound है ये अपनी liability को जो है पूरा चुका सकती है और ये एक साल के अंदर जो है इसका दिवालिया नहीं निकलेगा और ये कम से कम जो है दो director के दोरा sign होनी चाहिए उनमें से एक managing director जो होना चाहिए और उसी तरह ही हम देखते है कि देखो जब basically क्या होता है कि जब buyback का procedure खतम हो जाता है तो जो last date होती है of the completion of the buyback उसके within seven days क्या होता है कि जो share होती है उनको physical destroy करना होता है और उसी तरह क्या होता है कि buyback के बाद अगर हमने further issue within six month नहीं लेके आ सकते है six month खतम होने के बाद लेके आ सकते हैं और उसी तरह जो buyback shares है उसका proper register जो है लगाना पड़ता है जिसके अंदर कितना amount पे किया है और किस दिन हमने जो है cancellation किया है किस दिन हमने share certificate को physical destroy किया है उसारी detail जो होती है उस रिजिस्टर के अंदर mention होती है और उसी तरह क्या होता है कि अगर share जो है stock exchange पे लिस्टेड होते है तो एक return जो है जिसके अंदर specified particular जो है बताए जाते है और within 30 days के अंदर जो है वह stock exchange को file कि राती है और देखो यहाँ पे अगर कोई company जा उसका officer जो है वो default करता है तो उनको 3 साल की imprisonment हो सकती है या fine लग सकता है और fine जो है एक लाग से 3 लेक्स तक जा सकता है या दोनों ही imprisonment भी हो सकती है साथ के साथ fine भी जो है लग सकता है और उसी तरह हम देखते हैं कि जो section 69 है वो कहता है कि अगर जो basically क्या है कि अगर company जो है अपने share जो है free reserve या premium से जो है purchase करती है और free reserve के अंदर premium भी include होता है तो उस situation के अंदर क्या होता है कि sum equal to the nominal value of the share जो है यह capital redemption reserve के अंदर जो है transfer किया जाएगा और यह जो सारी बाती है यह balance sheet के अंदर भी disclose की जाएगी और देखो यहाँ पर क्या है कि buyback जो है कुछ circumstances के अंदर prohibant भी कह रहता है कि देखो subsidiary के थूर नहीं हो सकता है investment company के थूर हो सकता और वो companies भी buyback नहीं कर सकती जो deposit की repayment के अंदर default करती है या interest के अंदर default करती है या preference के redemption के अंदर या dividend की payment के अंदर जो है default करती है तो वो company जो है buyback नहीं कर सकती और कोई भी company जो है जिसने buyback करना है तो उसको section 92, 123, 127 and 129 जो है comply करना पड़ेगा उसके बाद ही क्या है कि वो buyback का जो procedure है उसको adopt कर सकती है